हेलो फ्रेंड्स, आप सबका The Guide Youth channel पर स्वागत है। साथियों, आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर की ओर से। यहाँ पर JRF के लिए ST स्टूडेंट्स यानी कि जो ट्राइबल कम्युनिटी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पर 750 नंबर ऑफ सीट्स आई हुई हैं, जो कि यहाँ पर इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि कौन से स्टूडेंट्स इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, national fellowship for higher education of S C S T students, not S C but S T students, यानी यानी कि scheduletribes students for the year 2023-24। तो इसी के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि एलिजिबल कौन से लोग हैं, इसमें पैसे कितने मिलते हैं और कब तक आपको फॉर्म अप्लाई करना है, क्या कोई यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी भी है या नहीं है और कहाँ से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। साथियों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर भी करें। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं कि इसमें आप फॉर्म जो अप्लाई करना है, इसमें कौन से लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि नेशनल फेलोशिप होती हैं डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज़ के डेवलपमेंट के लिए या वेलफेयर के लिए, तो जैसे कि एन एफ ओ बी सी आता है, एन एफ एस सी का होता है, एन एफ पी डब्ल्यू डी होता है, मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप जो हुआ करता था, चूँकि उसको मर्ज कर दिया गया अब एन एफ ओ बी सी के ही साथ, वैसे ही national fellowship for S T का भी होता है। इनमें थोड़ा फ़र्क ये है कि और जो फेलोशिप्स होती हैं वो directly U G C NET J R F का या C S I R NET J R F का जो एग्ज़ाम होता है उसके लिए होता है, लेकिन उसी के थ्रू वहाँ पर सिलेक्शन होता है डायरेक्ट। जिनका JRF नहीं हो पाता लेकिन थोड़ी बहुत मेरिट से रह जाते हैं तो उनका डायरेक्ट वहाँ से सिलेक्शन ले लिया जाता है। लेकिन एसटी स्टूडेंट के लिए नेट JRF के एग्ज़ाम के बेस पर नहीं होता है, यह फ्रेश होता है। जिनका नेट नहीं क्वालिफाई है वे लोग भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बस यहाँ पर कंडीशन क्या है कि उनका जो है जो एम फिल या पीएचडी में या इंटीग्रेटेड जो है पीएचडी में उनका एडमिशन होना चाहिए। ये जो फेलोशिप है उन्हीं स्टूडेंट को दी जाएगी जो कि किसी भी सब्जेक्ट में, चाहे ह्यूमैनिटीज़ में, चाहे सोशल साइंस में, चाहे साइंस में या साइंस एंड टेक में या इंजीनियरिंग में, किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप एम फिल कर रहे हैं या पीएचडी कर रहे हैं या इंटीग्रेटेड पीएचडी कर रहे हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ जो टोटल स्लॉट है 2023-24 सेशन के लिए यह 750 है। This is a rich number of seat, यानी कि जितने लोग अप्लाई करेंगे ऑलमोस्ट सभी का हो ही जाएगा, ये मानकर चलिए। तो अगर आपके पास कोई फेलोशिप यानी कि अगर आपका JRF नहीं है तो आप यहाँ पर फॉर्म ज़रूर अप्लाई कीजिए, इस बात को ध्यान रखिए। और ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जा कर के आप फॉर्म तुरंत अप्लाई करें।
तुरंत मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जो लास्ट डेट है दोस्तों, इसको आप ध्यान देंगे कि 31 अगस्त 2023 है, यानी कि इस महीने का लास्ट डे है जो, वही जो है लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन का भी है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप ज़रूर फॉर्म अप्लाई करें। और इसमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, आपको Official website पर ही जाकर सब कुछ सही सही फॉर्म अप्लाई करना है। नेट नहीं है फिर भी आपको अप्लाई करना है, कोई इशू नहीं है इसमें। बस आपका पीएचडी में इनरोलमेंट होना चाहिए या एमफिल में, एमफिल चूँकि अब नहीं है तो पीएचडी रह गया, पीएचडी में आप हैं तो आप ज़रूर फॉर्म अप्लाई कर दें। चलिए दोस्तों, तो इस बात को ध्यान रखते हुए ये सारा डिटेल आपको जो ऑफिशियल लिंक भी है ये आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और इसमें हम बात कर लेते हैं साथियों कि पैसा कितना मिलता है। दोस्तों जो JRF का पैसा होता है वही पैसा यहाँ पर डिट्टो मिलता है JRF के लिए। साथियों अभी जो है, चूँकि डीएसटी की ओर से नोटिफिकेशन आ गया है कि वहाँ पर थर्टी सेवन थाउजेंड जो है यहाँ पर बेसिक हो गया है, यानी कि स्टाइपेंड, और प्लस इसका अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो twenty seven percent H R A और फिर जो है कंटीजेंसी पच्चीस सौ रुपये पर थ्री मंथ, तो वो कुल मिलाकर के लगभग लगभग जो है फोर्टी एट थाउजेंड जो है रुपीज़ पर मंथ के हिसाब से आपको फेलोशिप मिलती है। जिनका JRF होता है उनका भी, और जिनका किसी भी प्रकार का नेशनल फेलोशिप है उनका भी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। This is a rich amount, this is a handsome amount for the researcher. और इसमें आपको केवल जो है रिसर्च करने के लिए ये पैसा मिलता है, पूरे पाँच साल तक के लिए मिलता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो अगर आप किसी भी सब्जेक्ट में हैं, किसी भी सब्जेक्ट में एक्स वाई जेड अगर आप पीएचडी कर रहे हैं या एमफिल कर रहे हैं या कर रही हैं, तो आप ज़रूर फॉर्म अप्लाई कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, हम रिप्लाई ज़रूर करेंगे और आपके सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे। तो आप फॉर्म की लास्ट डेट का ध्यान रखते हुए आप form as soon as possible, अगर आज आप वीडियो देख रहे हैं, आज आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है, तो आज ही आप फॉर्म अप्लाई करें इस वेबसाइट पर जा करके, अब डिले बिल्कुल नहीं करें। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।